Xiaomi भारत में अगस्त के अंत में अपने दो नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करने जा रही है और इनमें से एक प्रोडक्ट है लैपटॉप और दूसरा स्मार्ट टीवी। बता दें कि 30 अगस्त को लॉन्च से पहले ही कंपनी ने Xiaomi NoteBook Pro 120G laptop और Xiaomi Smart TV X series में मिलने वाले कुछ खास फीचर्स को कंफर्म कर दिया है। आधिकारिक लॉन्च के बाद Xiaomi laptop की बिक्री कंपनी की ऑफिशियल साइट के अलावा अमेजन पर होगी, तो वहीं Xiaomi Smart TV series को कंपनी की साइट के अलावा फ्लिपकार्ट पर बिक्री के लिए उपलब्ध कराया जाएगा। Mi.com पर दोनों ही प्रोडक्ट्स के लिए माइक्रोसाइट तैयार की गई है, जिससे कि इन मॉडल्स में मिलने वाले खास फीचर्स कंफर्म हो गए हैं। इस Xiaomi laptop में इंटेल कोर प्रोसेसर का इस्तेमाल किया जाएगा। कंपनी ने यह भी बता दिया है कि ग्राहकों को बारहवीं पीढ़ी का Intel Core i5H series का प्रोसेसर मिलेगा। इसके अलावा गेमिंग के लिए शानदार Nvidia GeForce M X 550 GPU का भी इस्तेमाल किया जाएगा। इसके अलावा 120 हर्ट्ज डिस्प्ले मिलेगी जो 2.5 के ट्रू लाइफ रेजोल्यूशन ऑफर करेंगे। फिलहाल इस लैपटॉप को किस स्क्रीन साइज के साथ उतारा जाएगा, इस बात की जानकारी नहीं दी गई है। Xiaomi 30 अगस्त को ही अपनी नई टीवी सीरीज को भी लेकर आ रही है। इस सीरीज के अंतर्गत तीन मॉडल्स 43 इंच, 50 इंच और 55 इंच, तीनों ही टीवी मॉडल्स 4K resolution के साथ आएंगे।